storyjam में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे kahaniyan, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। आइए सुनते हैं यशपाल की लिखी kahani, Khuda aur Khuda ki Ladai। घुप अंधेरा, कर्फ्यू की रात का सन्नाटा। गंगू की गली के दोनों ओर के दुमंजिले तिमंजिले मकानों की किसी भी खिड़की या दरवाजे की सांधों से कहीं प्रकाश नहीं छन रहा था। मकानों में मनुष्यों के होने का कोई संकेत नहीं था। बाजार से गली में आने वाले बिजली के तार और कमेटी के लैंप चार दिन पहले ही बाजार में आग लग जाने से बेकाम हो गए थे। उजड़े हुए मकानों के त्रास से गली का अंधेरा अधिक घना और भारी हो रहा था। गली के बाहर दाएं बाएं सैद मिट्ठा बाजार में भी सन्नाटा था। उजड़े हुए बाजारों में शेष रह गए बिजली के लैंपों का प्रकाश सूनेपन की उदासी को और बढ़ा रहा था। गुलजार और गुंजान लाहौर नगर देश के बंटवारे के परस्पर संहार के त्रास से भयभीत और सुन्न हो गया था। सांप्रदायिक घृणा के परस्पर संहार और ध्वंस का उन्माद फैल सा गया था। उस संहार को रोकने के लिए सरकार ने कर्फ्यू लगा दिया था। कर्फ्यू के भय से रात का सन्नाटा और भी बोझिल और गाढ़ा हो गया था। नगर में भरे भय और सन्नाटे पर अगस्त मास के बादलों ने ऐसा ढक्कन चढ़ा दिया था कि हवा भी हिल नहीं सकती थी। गंगू की गली के सब हिंदू परिवार तेरह अगस्त की सुबह तक भाग गए थे। रह गई थी केवल मूला, मूलदेताई। बाजार की ओर गली के मुहाने पर छोटी दुकानों में बैठने वाले मुसलमान नियामत दर्जी, रशीद कलईगर, नज्जू पटुआ और लतीफ़ नेचे वाला अगस्त के आरंभ से ही भय के मारे वहां नहीं आ रहे थे। केवल नुक्कड़ की दुकान वाला ललारी रंगेज फज्जे और उसका बेटा नसरू ही लाचारी में वहां रह गए थे। दुकान की चार हाथ लंबी और छह हाथ चौड़ी कोठरी में ही उनका घर भी था। फज्जे की नीची और छोटी कोठरी या दुकान की छत की धन्नियों में बहुत सी अलगनें बंधी हुई थीं। अलगनें अब सूनी थीं। अच्छे दिनों में फज्जे और नसरू दिन भर में जो भी पगड़ियां, साड़ियां या चुन्नियां रंगकर कलफ और अभरक लगाकर तैयार करते अलगनियों पर लटका देते थे। कोठरी में एक बिना किवाड़ों की अलमारी थी। उसमें रंगों की पुड़िया, डिबियां और सकोरे रखे हुए थे। एक कोने में बाप बेटे की संपत्ति, एल्यूमिनियम का टोंटीदार लोटा, देगची और एक तश्तरी कटोरी के अतिरिक्त पहनने के दो चार कपड़े चटाई पर पड़े रहते थे।
कपड़ा रंगने की मिट्टी की तीन नांदे और कलफ पकाने की हांडी वे लोग रात में कोठरी की दहलीज पर लगे बैठक के तख्ते के नीचे रख देते थे। पानी का मटका गली की दीवार के साथ रखा रहता था। फज्जे और नसरू को कोठरी में सोने की आवश्यकता केवल लाहौर के कड़े जाड़े और बरसात की रातों में ही होती थी, वरना फज्जे रात दुकान के पटरे पर काट देता था और नसरू गली में आने जाने वालों के लिए रास्ता छोड़कर चटाई डालकर लेट जाता था। वहीं से वो कभी कभी पहर रात तक हीर या टप्पे गाता रहता था। नसरू और रमेश में हीर और टप्पों की प्रतिद्वंदता खूब जमती थी। रमेश का परिवार फज्जे की दुकान से तीसरे मकान में ऊपर की मंजिल में रहता था। रमेश मकान की खिड़की में बैठकर दोनों कानों पर हाथ रखकर पूरे स्वर से गाता और नसरू गली में चटाई पर बैठा ऊंचे स्वर में गाने के लिए कान पर हाथ रख रमेश की खिड़की की ओर मुंह उठाकर उसका उत्तर देता। कभी दोनों रमेश के मकान के चबूतरे पर बैठकर साथ साथ भी गाते। जुलाई 1947 के अंत तक सैद मिट्ठा में हिंदुओं का जोर था। बाजार में तीन चार मुसलमान मारे जा चुके थे। अब मुसलमान उस बाजार से नहीं गुजरते थे, इसलिए गंगू की गली में मुसलमानों की छोटी छोटी दुकानें बंद हो गई थीं। गंगू की गली में दूसरे मुसलमानों की दुकानें बंद हो जाने पर भी फज्जे और नसरू वहीं बने रहे। फज्जे अपना भय छिपाए सबके साईं अल्लाह का भरोसा किए बैठा था। उसे गली से अपने चालीस बरस के संपर्क का भी भरोसा था। मुद्दतों से गली के सब बच्चे बच्चियां और युवा युवतियां उसे मामा कहते आए थे। बहू बेटियां सिर पर आंचल लिए बिना भी उसे रंगने के लिए चुन्नियां, साड़ियां और पगड़ियां थमा जाती थीं। रंग मन माफिक ना होने या कलफ और अबरक कम होने पर उससे लड़ भी लेती थीं। लड़के फटी पतंग जोड़ने के लिए उसकी कलफ की हांडी से उंगलियां भर भर के कलफ लेकर भाग जाते थे। फज्जे जोर से चिल्लाता, नसरू, पकड़ ले चोरों को। और समीप खड़ा गली में खूब ऊंची बंधी रस्सियों पर कपड़े डालने के लिए काम आने वाला दस हाथ लंबा पतला बांस उठाने लगता। तब तक बच्चे कुलांचे मारकर अपने घरों छतों पर पहुंच जाते थे। गली के सभी लोगों, बूढ़ियों, बहुओं और उनकी बेटियों तक के नाम उसे मालूम थे। वो कहाँ जाता? अन्यत्र उसका कौन अपना था? गंगू की गली में मुसलमानों की दुकानें बंद हो जाना हिंदुओं ने भी अपनी विजय समझी थी और कुछ हिंदुओं को फज्जे और नसरू का अपनी कोठरी से भाग ना जाना चुनौती जान पड़ी थी। अब उन्हें रंगने के लिए कपड़े कोई नहीं देता था। करमचंद ने उभरती रेखों के रोए मरोड़ कर फज्जे को धमका भी दिया था। क्यों मियाँ, क्या सलाह है?
फज्जे ने हाथ जोड़कर उत्तर दिया, बादशाह हो मालिको, तुम्हारी जो सलाह हो, जो हुक्म हो। चालीस बरस से इस गली का नमक खा रहे हैं, कोई दूसरी जगह अपनी नहीं है। तुम धक्का दे दोगे तो निकल जाएँगे, हमें तो जाने को कोई जगह है नहीं। बादशाह हो, ऐसी आंधियाँ तो आती जाती रहती हैं, सिर गर्म करने से क्या फ़ायदा। हरचरण पंसारी ने बीच बचाव कर दिया था। रहने दो रहने दो, क्या लेते हैं किसी का? कल गली की बेटी बहुओं को धोतियाँ चुन्नियाँ रंगाने की ज़रूरत होगी तो कौन आएगा? परंतु करमचंद का सात वर्ष का छोटा भाई धर्मचंद और रमेश का छोटा भाई राजेश अपनी सांप्रदायिक उत्तेजना वश नहीं कर सके। उन्होंने लट्टू मार मार कर फज्जे की गली में रखा मटका तोड़ ही डाला। गली में ऐसी घटना पंद्रह दिन पूर्व हुई होती तो बालकों को डांट फटकार पड़ती। उस समय बालकों को किसी ने कुछ नहीं कहा। नसरू का खून इतना सर्द नहीं था। मटका तोड़ दिए जाने पर उसका खून उबल उठा। वो काफिर हिंदुओं से अपमान नहीं सह सकता था। शहर के दूसरे मुसलमान जो कुछ कर रहे थे, नसरू भी करना चाहता था। वो भी पाकिस्तान की स्थापना के धर्म युद्ध में भाग लेने की उमंग हृदय में दबाए हुए था, परंतु डरपोक बाप की जिद से मजबूर था। बूढ़े बाप को हिंदुओं के गढ़ में अकेला छोड़कर कैसे चला जाता? नसरू कुछ दिन पहले से ही बाप से गली छोड़ जाने का आग्रह कर रहा था। करमचंद के धमकाने और मटका तोड़ दिए जाने पर नसरू ने क्रोध में दांत पीसकर बाप से कहा, इन काफरों की अब यहाँ गुजारा नहीं। दूसरी जगह कोठरी नहीं मिलेगी तो किसी मस्जिद या दरगाह में पड़े रहेंगे। फज्जे ने बेटे को दबे स्वर में डांट दिया, चुप रह, बड़ा दुर्रेखा बनता है, ऐसी नोक झोंक हुआ ही करती है, बेवकूफ़ों की बातें। ये दुकान मेरे बाप ने जमाई थी, तू इसी कोठरी में पैदा हुआ था, इसी गली की औरतों ने तेरी माँ को संभाला था, इसी कोठरी में वो मरी, इसी गली का नमक खाकर तेरे हाथ पांव लगे हैं, चुप बैठा रह, सब ठीक हो जाएगा। फज्जे ने हिंदुओं से पाए अपमान निगलकर उल्टे नसरू को ही डांट दिया तो नौजवान बेटे की आंखों में पानी आ गया। वो आंसुओं का घूंट भरकर बोल उठा, तुम मुसलमान नहीं हो। फज्जे को और भी क्रोध आ गया। तेरी, तू बड़ा मुसलमान है, तू ही बड़ा दीनदार गाजी है, तेरा दादा मुसलमान नहीं था, तू नया मुसलमान बनेगा, चुप रह। अगस्त 1947 के दूसरे सप्ताह से सैद मिट्ठा बाजार में स्थिति बदल गई थी। दो बार मुसलमानों की भीड़ का आक्रमण हो चुका था। हिंदुओं के बहुत से मकान और दुकानें जला दी गई थीं। दुकानें प्रायः बंद ही रहती थीं। गंगू की गली में सभी घर हिंदुओं के थे। लाहौर के हजारों हिंदू परिवार भाग चुके थे।
ये समाचार पाकर भी गंगू की गली के हिंदुओं ने डटे रहने का निश्चय प्रकट किया। हमें औरंगज़ेब और नादिर खान नहीं डरा सके, जिन्ना और मुस्लिम लीग की क्या औकात है? हम ना अपना धर्म छोड़ेंगे और ना अपना घर छोड़ेंगे। परंतु सदमिट्ठा में आग, कत्ल और लूट की अनेक घटनाएँ हो जाने पर कई परिवार खिसक गए और फिर सभी जल्दी से जल्दी भाग जाने के लिए उतावले हो गए। रह गई केवल मूला ताई। मूला ताई 26 बरस पहले विधवा हो चुकी थी। भगवान ने उसे तीन कन्याएँ दी थीं। मूला के पति पैतृक संपत्ति का बंटवारा करके अपने भाइयों से अलग हो चुके थे। मूला ताई की भी अपने जेठ देवरों से नहीं बनती थी। उसे सदा ही संबंधियों से ठगे जाने की आशंका बनी रहती थी। उसने गंगू की गली में अपने बड़े मकान में दो किराएदार रख लिए थे। सोने का जेवर बेच दिया था और गुपचुप दूसरों का जेवर रहन रखकर रुपया सूद पर चलाती थी। सबसे छोटी लड़की का विवाह हुए भी चौदह वर्ष हो गए थे। तब से उसने मकान में एक और किराएदार बसा लिया था। अपने किराएदारों से उसका संबंध किराया लेने मात्र का था। किराया मिलने में चार दिन का भी विलंब होने पर उसका बोल कड़वा हो जाता था। उसे पड़ोसियों से भी कोई मतलब न था। उसका दिन ठाकुर जी की पूजा और जप पाठ में ही बीतता था। गली के हिंदू परिवार भागने लगे तो मूला ताई को अपने मकान और गुप्त संपत्ति का लोभ जकड़े रहा। उसका किसी से सौजन्य नहीं था। वो संसार में ठाकुर जी के अतिरिक्त किसी को अपना नहीं समझती थी। उसे सब पर संदेह था। पड़ोसी उसका सीढ़ीपन देखकर विस्मय प्रकट करते थे। बुढ़िया रुपये का क्या करेगी? शायद कोई मंदिर धर्मशाला बनवाकर नाम कर जाना चाहती है। उस विकट संकट के समय किसी ने सहानुभूति से बुढ़िया का बोझ अपने कंधे पर लेने का निमंत्रण नहीं दिया। सूनी गली में मूला अपने उजड़े मकान में ठाकुर जी के भरोसे अकेली रह गई थी और नीचे गली के नुक्कड़ की कोठरी में रह गया था फज्जे ललारी अपने बेटे नसरू के साथ। सांप्रदायिक उपद्रव आरंभ होने से पहले फज्जू का गंगू की गली के सभी परिवारों से कुछ न कुछ संपर्क रहता ही था। मूला ताई की छोटी लड़की का विवाह हो जाने के बाद से मूला ताई का फज्जे से वास्ता केवल मास के आरंभ में पिछले मास का किराया मांगने का ही रह गया था। फज्जे दो तीन बार तकाजे के बिना किराया नहीं चुकाता था। मूला ताई को उसे किराए के लिए चेतावनी देनी होती तो ठाकुर जी की पिटारी लेकर मकान के चबूतरे पर फज्जे के मकान की ओर मुंह करके बैठ जाती और ठाकुर जी की पूजा के लिए स्नान कराते कराते किराया समय पर ना मिलने के लिए खिन्नता प्रकट कर देती।
फज्जे गली के लोगों को अपना लता पता और सामान लिए भागते देखता तो उसकी आह निकल जाती। या अल्लाह, कैसी कयामत आ गई। सब लोग चले जाएंगे तो इस उजाड़ में गुजर कैसे होगी? भूतों के इस डेरे में हम अकेले कैसे रहेंगे? नौजवान नसरू को भय से भागते काफिरों को देखकर उत्साह अनुभव हो रहा था। वो दांत पीस कर कहता, जाने दो जहन्नुम में हरामी काफिरों को, पाकिस्तान में काफिरों का क्या काम? फज्जे जाने वाले परिवारों को गिनता जा रहा था, कौन लोग चले गए और कौन रह गए। तेरह अगस्त की सुबह ही साधुराम और जमुना दास के परिवार भी चले गए तो उसने बहुत उदासी से बेटे की ओर देखा। बस बूढ़ी मूला ताई ही रह गई। नसरू ने मुंह बिचकाकर उपेक्षा से कह दिया, वो डायन कहाँ जाएगी? अपना सोना चांदी गाड़े उस पर सांप बनी बैठी है, वो वो कहाँ जाएगी? उस दिन दोपहर के समय सांप्रदायिक उत्तेजना से बावले आवारा मुसलमानों की भीड़ ने हीरा मंडी की ओर से सैद मिट्ठा बाजार पर हल्ला बोल दिया। हिंदू अपनी दुकानों में भारी भारी ताले लगाकर चले गए थे। भीड़ पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह अकबर, सल्तनत इलाही जिंदाबाद के नारे लगा रही थी। दुकानों के ताले तोड़कर माल लूट रही थी। लुटेरे बजाजी की दुकानों से रेशम, मखमल, मलमल के थान उठा उठा कर भागने लगे। कोई पंसारी और परचून की दुकानों से बादाम, किशमिश, छुहारे, आटा, सूजी, चीनी की बोरियां लेकर भाग रहे थे। किसी दुकान से पीतल कांसे के बर्तन लूटे जा रहे थे। कुछ लोग सर्राफे की दुकानों पर पिल पड़े थे। हल्ला सुनकर फज्जे और नसरू भी गली के मुंह पर आ गए थे। नसरू के मुंह में पानी भर आया। बोला, अब्बा, मैं भी एक आध थान लट्ठा मलमल या आटे चीनी की बोरी ले आऊं? फज्जे ने घृणा से डांट दिया, चुप रह सुअर। नसरू ने तर्क किया, क्यों, सब ले जा रहे हैं, कहते हैं माले गनीमत है। फज्जे ने क्रोध से डांटा, सुअर, ताले तोड़कर सेंध लगाकर चोरी डाका डालना जिहाद है? ये माले गनीमत है या सुअर का गू? फज्जे घृणा से एक ओर थूक कर लौट गया और अपनी दुकान के पटरे पर जा बैठा। नसरू की धर्मोत्तेजना पिता की फटकार सुनकर भी शांत नहीं हुई। वो आगे बढ़ गया और भीड़ के साथ नारे लगाता हुआ लोहारी मंडी की ओर चला गया। रास्ते में कत्ल किए हुए हिंदुओं की तीन लाशें देखकर उसकी उत्तेजना और धर्मोत्साह अधिक बढ़ गया।
धर्मयुद्ध में जूझने के लिए बाहें फड़कने लगी। लाहौर के बाजारों में लूट और ध्वंस इतना बढ़ गया था कि चौथे पहर व्यवस्था कायम रखने के लिए सशस्त्र सिपाहियों से भरी फौजी लौरियाँ दौड़ी चली आईं। बाजारों में राइफलों के फायर धाएँ धाएँ गूंजने लगे। जहाँ भीड़ दिखाई देती, सिपाही गोली चला देते। फज्जे अपनी दुकान के पटरे पर बैठा बाज़ार की ओर देख रहा था। गली के सामने एक आदमी पीतल की बड़ी परात लिए भाग रहा था। आदमी चीख कर गिर पड़ा। साथ ही बंदूक चलने की धाएँ और परात बाज़ार में गिरने की झंकार से बाज़ार गूंज गया। फज्जे का कलेजा धक से रह गया। हाय नसरू। बाजारों और गलियों में राइफल लिए सिपाही तैनात कर दिए गए थे। कर्फ्यू हो गया था। तीन आदमियों को भी एक साथ चल सकने का हुक्म नहीं रहा था। ऐलान हो गया। साँझ सात बजे कमेटी की बिजली जल जाने के बाद जो भी शख्स बाज़ार में निकलेगा, उसे गोली मार दी जाएगी। कर्फ्यू का ऐलान हुआ तो नसरू गली में लौटा नहीं था। फज्जे का दिल मुँह को आ रहा था, आँखों में आँसू उमड़ रहे थे। नौजवान बेटे के अल्हड़पन के प्रति क्रोध से उसके मुँह में बार बार गालियाँ आ रही थीं। कमबख्त का दिमाग फिर गया है। इसे क्या हो गया? बिजली जलने के पहले ही नसरू लौट आया तो फज्जे की जान में जान आई। उसने लड़के को डांटा, चल कोठरी में बैठ, खबरदार बाहर निकला। सिपाही की बंदूक की गोली से पागल कुत्ते की मौत मर जाएगा तो सब गाजीपन सब निकल जाएगा। नसरू ने बेपरवाही से कहा, अरे हो क्या गया? अब तो फौज भी अपनी है, सब मुसलमान भाई हैं, काफिर तो सब गए। लोगों ने तो पांच पांच सेर सोना बटोर लिया है, बजाजी से घर भर लिए हैं। नसरू का मन अपने संप्रदाय की वजह से उमंग रहा था। वो लोहारी मंडी से एक छुरा भी लेता आया था। बूढ़ा बाप छुरा देखकर डर न जाए, इसलिए छुरे को तहमत में घोंसे था। फज्जे और नसरू सात बजे कर्फ्यू का बिगुल सुनकर अपनी कोठरी में हो गए थे। फज्जे का मन रोटी सेकने को न हुआ। नसरू ने भी परवाह न की। कोठरी में बिछी चटाई पर दोनों पास पास पड़े थे। गली में अंधेरा घना हो गया था और कोठरी में उससे भी अधिक। वायु बिल्कुल निश्चल और सुन्न थी। आकाश में घने परंतु खुश्क बादल छा गए थे। घने बादलों का ढक्कन धूप में तपे शहर के पक्के मकानों से उठती गर्मी और उमस को शहर पर दबाए था। पूरा शहर स्तब्ध था। हवा भी साँसें रोके थी।
कोठरी में लेटे फज्जे और नसरू के शरीर से पसीना तेल की तरह निकल रहा था। फज्जे ने कुर्ता तहमद उतारकर केवल लंगोट पहन लिया था। नसरू के शरीर पर भी कुर्ता नहीं था। टांगों को चिप चिप से बचाने के लिए तहमद कमर पर समेटे था। कर्फ्यू और उमस भरी गर्मी के आतंक से दोनों चुप और खिन्न थे। कोठरी में खजूर की उधड़ी हुई एक पंखी थी। फज्जे पंखी से अपने और नसरू के शरीर को हवा कर रहा था। वहाँ थक जाती तो पंखी को नसरू के सीने पर फेंक देता। नसरू पंखी से अपने पिता के शरीर पर हवा करने लगता। दोनों चुपचाप एक दूसरे से खिन्न, परिस्थिति से खिन्न बारी बारी से पंखी चलाए जा रहे थे। नींद ही उन्हें आराम दे सकती थी। नींद गर्मी के कारण आ नहीं रही थी। नींद ना आने की घबराहट बढ़ती जा रही थी। भय भरे सन्नाटे में बाजार के फर्श पर कर्फ्यू के पहरेदार सशस्त्र सिपाहियों के फौजी बूटों की आहट उनके भय और बेबसी को और भी कड़वा बनाए दे रही थी। रात का एक पहर बीत गया था। नींद न फज्जे को आ सकी, न नसरू को। नसरू पसीने से भीगी खजूर की चटाई पर बार बार पीठ चिपक जाने से चिढ़ गया। उसने पंखी बाप को दे दी और चटाई से उठकर हवा के लिए कोठरी की दहलीज पर उड़ू बैठ गया। नसरू गली में कदमों की धीमी चाप सुनकर चौंका। उसकी आंखें आहट की ओर घूम गईं। देखा, सूनी गली के अंधेरे में मूला ताई अपनी धोती चादर में सिमटी हुई दबे पांव बाजार की ओर जा रही थी। नसरू ने पिता की ओर देखा, दबे स्वर में बोला, देख, बूढ़ी मूला छिपकर भाग रही है। फज्जे ने पंखी से हवा लेते हुए लेटे लेटे ही कह दिया, होगा, अकेली डर गई होगी, अल्लाह ही बचाने वाला है। नसरू ने गली से बाजार में कदम रखती बुढ़िया की ओर ध्यान से देखा। काफिर गठरी में अपनी रकम दबाए लिए जा रही है, उसके मुंह से निकला और उत्तेजना से उसके रोएं खड़े हो गए। होगा, उसे अल्लाह रखे, तुझे क्या, फज्जे ने करुणा से कह दिया। नसरू पिता की बात पूरी होने से पहले ही दहलीज से कूदकर बुढ़िया के पास बाजार की ओर भाग गया था। फज्जे बेटे को प्राण संकट में डालने के लिए बाजार की ओर भागते देखकर घबरा गया और बेबस गाली देते हुए बेटे को रोकने के लिए उसके पीछे भागा। बूढ़ा फज्जे शिथिल कदमों से डगमगाता बाजार तक पहुंचा तो नसरू ने बाजार में चालीस कदम दूर बिजली के खंभे के समीप मूला ताई की पसली में छुरा भोंक दिया था और उसकी गठरी छीनकर दौड़ा आ रहा था।
क्रोध से कांपता हुआ फज्जे बेटे को ढकेल कर कोठरी में ले गया। नसरू ने सफलता की उल्लास से कहा, काफिर बुढ़िया सब कुछ लिए भागी जा रही थी। वो जल्दी जल्दी गठरी खोलने लगा। फज्जे दम फूल जाने के कारण सिर को दोनों हाथों से पकड़कर बैठ गया था। उसकी सांस तेज चल रही थी। मुंह से बोल नहीं निकल रहा था। न हाथों में शक्ति थी कि बेटे को बुढ़िया का कत्ल करके छीनी हुई गठरी लाने से रोक सकता और गठरी उठाकर फेंक देता। नसरू ने गठरी खोल डाली और गठरी में बंधी पिटारी का ढक्कन झटके से उठा लिया। हम्म, काफिर बुढ़िया भागी तो पिटारी में अपने पत्थर के खुदा को लिए जा रही थी। वो विद्रूप में हंस पड़ा। फज्जे की आंखें अंधेरे में भी क्रोध से लाल दिख रही थीं। उसने बेटे को सुरक्षित देखकर क्रोध और ग्लानि से लानत दी। ओए सुअर, बेड़ा गर्क हो तेरा, मासूम बूढ़ी का खून कर दिया। काफिर अपने पत्थर के खुदा को लिए भागी जा रही थी, अपने पत्थर के खुदा से तेरे खुदा का सिर फोड़ देती। तू बड़ा गाजी है, तूने अपने खुदा को बचा लिया। आज की कहानी आपको कैसी लगी अपने कमेंट्स ज़रूर लिखिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके फैमिली और फ्रेंड्स में आप जैसे ही कहानियों के शौकीन कदरदान और हैं, उन्हें ये कहानी व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या कविता के साथ। तब तक अलविदा।